नमस्कार मित्रों, जय माता दी। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में और उनसे भी ज्यादा आज के इस ज्ञानवर्धक, खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में दोस्तों, ढोल और नगाड़ा दोनों बजाने पड़ेंगे।
वृश्चिक राशि वालों।
जी हां, क्योंकि खुशखबरी ही कुछ ऐसी है, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है आपकी राशि वालों को। जी हां बेटा, मैंने पहले ही कहा था कि देख बेटा, तुम्हारा किस्मत कोई साधारण किस्मत नहीं है और तुम कोई छोटे मोटे काम करने के लिए इस धरती पर नहीं आए हो। तुम्हारे जीवन में, तुम्हारा किस्मत में कुछ बड़ा लिखा है, इसलिए तुम अपने जीवन में इतनी ज्यादा ठोकर खा रहे। जब भी होगा कोई छोटा मोटा बदलाव नहीं होगा और कोई छोटी मोटी खुशखबरी नहीं मिलेगी। आप जो किस्मत में बहुत बड़ी खुशखबरी लिखा है और वह खुशखबरी आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धन के देवता भगवान कुबेर देव जी के आशीर्वाद से और धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से मिलने वाली है दो बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि इस समय अवधि में बिना मेहनत के अब आपको फल मिलने वाला है। जी हां, क्योंकि इस समय अवधि में भगवान कुबेर देवता और माता रानी लक्ष्मी जी आपके ऊपर हो चुके हैं। बहुत ही ज्यादा मेहरबान दोस्तों, कहते हैं ना कि जहां पर कुछ भी काम नहीं आता है वहां पर भगवान काम आते हैं। जी हां, इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे दोस्तों, आप कभी भी भगवान पर से भरोसा उठने मत देना, क्योंकि भगवान अब आपके एक एक आंसुओं का कीमत देने वाले। इसीलिए दोस्तों, अब आप हो जाइए तैयार, अब आपके जीवन में आने वाले हैं सिर्फ मौके ही मौके। अब आपके सामने दुनिया वालों की बोलती बंद हो जाएगी। जी हां, क्योंकि दोस्तों इस समय अवधि में आपकी कुंडली में बनने जा रही है गुरु पुष्प अमृत योग का निर्माण हो रहा है, जिससे कि दोस्तों होने जा रही है अब तक का सबसे शुभ और भाग्यशाली समय। इस समय अवधि में दो बहुत बड़े धन देने वाले देवता का कृपा और आशीर्वाद आपके ऊपर पड़ने जा रही है। दोस्तों, अब तक का सबसे महत्वपूर्ण समय साबित होने वाला है, क्योंकि अब देख पाएंगे कि आपकी किस्मत चमक रही है, आपका भाग्य उदय हो रहा है। भगवान कुबेर महाराज और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होने वाली हैं और अचानक से आपकी कुंडली में ऐसे महासंयोग बनता दिखाई दे रहा है जिसे अचानक से मिलेगी बहुत बड़ी खुशखबरी और आपको ढोल और नगाड़े दोनों बजाने पड़ेंगे। जी हां, अब आप अपनी सभी चिताओं को समाप्त कर दो, क्योंकि इस समय अवधि में आपको धन की प्राप्ति हो रही है।
मन चाही सफलताएं आपको मिल रही हैं, बड़ी बड़ी खुशखबरी भी आपको प्राप्त हो रही है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम वही जानेंगे कि आपको कहां-कहां से खुशखबरी मिलेगी और सफलताएं प्राप्त होंगी। इसलिए सभी कामों को छोड़कर सबसे पहले आज की इस वीडियो को अंत तक देख लो। लेकिन उससे पहले माता रानी और कुबेर महाराज जी के जितने भी सच्चे भक्त हैं वह सभी बिना देर किए वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी का नारा 3 बार लगाइएगा। दोस्तों, यकीन मानिए, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर माता रानी और भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से आपका एक भी कार्य अधूरे नहीं रहेंगे, आपके सारे बिगड़े कार्य बनने लगेंगे। तो प्रेम से बोलिए जय माता दी, जय कुबेर महाराज। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर जो बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है, यह खुशखबरी कलयुग की सबसे बड़ी खुशखबरी होने वाली है। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह खुशखबरी सुनकर आपके चेहरे पर मुस्कान और आंखों में खुशी के ला देंगे, क्योंकि इतनी बड़ी और अद्भुत चमत्कार आपकी इस राशि के सभी जातकों के ऊपर होने वाला है। आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में ऐसा बवाल होगा और ऐसा चमत्कार होगा जिसे देखकर आपके पास पड़ोस अगल बगल के सभी लोग हैरान हो जाएंगे और सब जगह हड़कंप मच जाएगी। जी हां, क्योंकि खुशखबरी ही कुछ इस प्रकार मिलने वाला है। दोस्तों, बता दें कि आपकी कुंडली में लाभ के दो बड़े योग बनने वाले हैं। दोस्तों, अब आपसे जलने वाले और जल जल कर खाक हो जाएंगे, लेकिन आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, क्योंकि ऊपर वाले ईश्वर का बहुत बड़ा चमत्कार अगले 24 घंटे के भीतर आपके जीवन में होगा। जी हां दोस्तों, आप सदियों से सुनते आ रहे थे और देखते भी आ रहे थे कि भगवान के घर देर होता है परंतु अंधेर नहीं, लेकिन अब यह बात सच होने वाला है। जी हां, कानों में सुना हकीकत में बदलने वाला है। जी हां, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगले 24 घंटे के भीतर आपका किस्मत सातवें आसमान पर होगा और आपके दुश्मनों के घर में दो बहुत बड़ी घटना होने वाली है। जी हां, और इस घटना से आपके दुश्मनों को अपनी नानी याद आ जाएगी। दोस्तों, अब आपकी किस्मत का सूरज उगने वाला है और आपके जीवन में एक नया सवेरा शुरू होने वाला है। एक प्रकार से सीधे शब्दों में यूं कहें कि अब आपको एक नया जीवन मिलने वाला है। इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखना, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए एवं आपके पूरे परिवार के लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि ऐसा वीडियो बार-बार नहीं बनता है। आज के इस ज्ञानवर्धक, खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम में आपको उन खुशखबरियों से अवगत कराने वाले हैं जिन्हें जानकर आपके रातों की नींद और दिन के चयन, भूख, प्यास सब गायब होने वाले हैं। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी एकदम हंड्रेड परसेंट आपके साथ सटीक बैठने वाली है। दोस्तों, अगर आपके अंदर सच्चाई सुनने की हिम्मत हो तभी आज की इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वरना आप अभी से ही इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, क्योंकि जो भी बातें इस वीडियो में हम आपको बताएंगे यह सभी बातें आपके फायदे के लिए ही है और जो गलतियां आप अपने जीवन में कर रहे हैं उन्हें गलतियों के बारे में हम आपको बताएंगे और उन सभी गलतियों से आपको अवगत कराएंगे। दोस्तों, आपके जैसा मूर्ख इंसान, आपके जैसा भोले भाले इंसान इस पूरे दुनिया में नहीं होगा। जी हां, अब आप यह सोच रहे होंगे कि ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं मेरे प्यारे मित्रों, क्योंकि जिन चीजों से मैं दूर रहने को कहता हूं, जिन गलतियों को करने से आपके मन करता हूं, बार बार आप अपने जीवन में वही गलतियां करते हैं और फिर आप अपने जीवन में पछताने लगते हैं और अपनी किस्मत पर रोना रोने लगते हैं। दोस्तों, मैं थक चुका हूं बताते बताते। एक मैं हूं बताने वाला और दूसरा आप हैं गलती करने वाले। चलो कोई नहीं, आखिर गलतियां इंसानों से ही होती हैं। मैं इतना ही जानता हूं कि गलतियां उन्हीं से होती हैं जो मेहनत से काम करते हैं, वरना निकम्मों की जिंदगी तो एक दूसरे की तारीफ करने और एक दूसरे की बुराई करने में ही निकल जाती है। देखिए दोस्तों, मैं फिर से सावधान कर रहा हूं कि वह गलतियां आपको अपने जीवन में भूल से भी नहीं करनी है जिन गलतियों के कारण आपका जीवन बर्बाद हुआ है और इन्हीं गलतियों के कारण आपसे पहले दूसरे लोग इसका फायदा उठा लेते हैं। तो आखिर कौन सी वह गलतियां हैं, ये आप सभी को जानना बहुत ही आवश्यक है। दोस्तों, ये बात मैंने पहले वीडियो में भी बताया है कि अपने जीवन में थोड़ा सा चतुर बनना पड़ेगा, अपने फायदे के लिए और अपने मेहनत का फल लेने के लिए थोड़ा सा चतुर बनना पड़ेगा, थोड़ा सा स्वार्थी बनना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, अगर कोई इंसान अपने हक के लिए लड़ता है और उसे अपने हक पाने के लिए जो भी करना पड़े वह गलत नहीं होता है। आप इतने भोले हैं, इतने अच्छे हैं कि कोई भी बात आपके मन में राहत नहीं है, कोई भी बात आपके पेट में पचता नहीं है। आप जो भी कोई नया चीज शुरुआत करते हैं उसमें सफल होने से पहले ही, सफलता प्राप्त करने से पहले ही आप सब जगह ढिंढोरा पीटने लगते हैं, खुद खुद कर नाच नाच कर सबको बताने लगते हैं। नतीजा यह होता है कि दूसरे लोग लग जाते हैं आपकी मजबूरी का फायदा उठाने, लोग लग जाते हैं आपसे छीनने, और आपकी इसी गलतियों के कारण आप जहां के तहीं रह जाते हैं। इसलिए सबसे पहले आपको अपने इन गलतियों पर सुधार करने की जरूरत है। देखिए दोस्तों, आपके जीवन में जो भी दुख और तकलीफ चल रही है उन सभी का पता चल चुका है। हमने बहुत ही जांच पड़ताल करने के बाद इस बात का पता लगाया है कि आखिरकार आपके जीवन में परेशानी और दुख तकलीफ क्यों आ रही है। दोस्तों, इस ज्ञानवर्धक खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखने के बाद आपका दुख, दर्द, कष्ट, परेशानी, समस्या, तकलीफ सभी चीज जड़ से समाप्त हो जाएंगे और इन सभी चीजों से आपको छुटकारा मिल जाएगा। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे साथियों। जैसा कि इस कुंडली के माध्यम से मैं देख पा रहा हूं कि आप अपने जीवन में काफी लंबे समय से दुख, दर्द और कष्टों का सामना करते आ रहे हैं। दोस्तों, इस दौरान एक विशेष नाम का व्यक्ति आपके जान का सबसे बड़ा दुश्मन बन चुका है। जी हां, ये व्यक्ति पिछले कई सालों से आपकी जान के पीछे हाथ धोकर पड़ा है। अब पता नहीं वह व्यक्ति आपसे क्या चाहते हैं और क्यों आपके जान के पीछे हाथ धोकर पड़े हैं। दोस्तों, आप उस व्यक्ति पर इतना ज्यादा भरोसा करते हैं कि वह व्यक्ति अगर झूठी बातें भी आपको सुना देता है तो भी आप तुरंत यकीन कर लेते हो, और वहीं अगर उस व्यक्ति के बारे में हम आपको सच्चाई भी बता देंगे और कौन है वह व्यक्ति वह भी बता देंगे तो भी आप यकीन नहीं करोगे। जी हां, क्योंकि वह व्यक्ति आपके इतने खास बन चुके हैं, आपके इतने करीब हो चुके हैं कि मैं क्या ही बताऊं। दोस्तों, आप मानो या ना मानो, आपको यकीन हो या ना हो, लेकिन फिर भी उनका कुछ प्रमाण और सच्चाई बताऊंगा जिससे कि आपको विश्वास हो जाए कि यही वह व्यक्ति है जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। और यहां तक जो आपके भाग्य में है, ईश्वर जो चीज आपको देना चाहते हैं वह भी आपको सही सलामत नहीं मिल पाता है, यानी कि आपकी हरी भरी जिंदगी में ग्रहण लगाकर रखा है। जी हां दोस्तों, आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को एकदम अंत तक देखें और मेरे द्वारा बताए गए सभी का लाभ उठाएं। जी हां दोस्तों, वीडियो को थोड़ा सा भी मिस करोगे या फिर स्किप करोगे तो आपको अपने जीवन से हाथ धोना पड़ सकता है। जी हां दोस्तों, आखिर कब तक यह सब यूं ही चलता रहेगा? कभी तो इसके बारे में सोचा होगा और जीवन में हो रहे घटनाओं से बचना होगा। देखिए दोस्तों, एक कहावत है कि कुत्ते को जब लाठी मारते हैं तो कुत्ता लाठी को पकड़ता है, लेकिन जब शेर को लाठी मारा जाता है तो शेर लाठी को नहीं बल्कि उस इंसान को ही पकड़ता है जिन्होंने शेर के ऊपर लाठी मारता है। ठीक उसी प्रकार जीवन को भी समझने की जरूरत है। जीवन में कौन सी घटना हो रही है इसके ऊपर विचार नहीं करना है, विचार उनके ऊपर करना है कि घटनाएं किस वजह से हो रही हैं और कौन कर रहा है। कुछ तो वजह होगा, तभी तो आपके जीवन में ऐसा हो रहा है। दोस्तों, आपके दुश्मनों ने बहुत बड़ा जाल बढ़ा चुका है, बहुत बड़ा प्लान कर चुका है, लेकिन अब उनका खेल खत्म होने वाला है। जी हां, जी हां, अब ज्यादा दिन तक उनका खेल नहीं चलेगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपके दुश्मनों ने इस बार वह जाल बिछाया है कि जिससे अब आपको बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि आपके दुश्मनों ने एक अघोरी बाबा से मिलकर आपके ऊपर मसानी क्रिया करवा रहा है। जी हां, और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह मसानी तांत्रिक क्रिया बहुत खतरनाक होता है। इस बार आपके प्राणों को लेकर ही छोड़ेंगे। जी हां, इसीलिए जितना जल्दी हो सके आप सावधान हो जाइए और इन मंत्रों का जाप करके बांध लीजिए, नहीं तो आपके घर में बहुत बड़ी घटना हो सकती है।
जी हां, हम आपको उस मंत्र के बारे में बताने वाले हैं जिन मित्रों का उच्चारण करके आप अपने घर को सुरक्षित कर सकते हैं, अपने आप को मौत के मुंह से बचा सकते हैं। जी हां, तो मंत्र कुछ इस प्रकार से हैं। मंत्र को ध्यान से सुनिएगा। ए यू एम नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम ऊं हि नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम। दोस्तों, इस मंत्र का जाप करने के बाद आपके जीवन में जितनी भी बुरी शक्तियां, नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में मौजूद है, वह सभी चीज आपके घर से दूर हो जाएंगे और जो दुश्मन आपके ऊपर शमशानी तांत्रिक क्रियाएं कर रही है उसका भी असर नहीं होगा। तो आप इस उपाय का और इस मंत्र का जब जरूर करें, सप्ताह में एक बार ही क्यों ना करें तो भी करें, दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आप छोटी सी बात के बारे में सोच सोचकर परेशान हों। ऐसा सोचना प्राकृतिक है, लेकिन इससे आपकी घर और कार्यस्थल की शांति और कार्य की गति प्रभावित होगी। यह समय बड़े लक्ष्यों को सोचकर छोटी मोटी बातों को नजरअंदाज कर देने का है। आपने एक नया वर्कआउट आजमाया है और इसके परिणाम बहुत अच्छे हैं। आज आपको इसके लिए काफी कॉम्प्लीमेंट्स मिल सकते हैं। आपकी कमर कुछ इंच घट गई है और अब आप पहले से अधिक सक्रिय और ऊर्जावान महसूस कर रहे हैं। आप किसी नई हॉबी की तरफ झुकाव महसूस करेंगे और पूरी तरह इसमें खो जाएंगे। आज का दिन काफी सकारात्मक भी रहेगा। पिछले कुछ दिनों से आपके वर्तमान या होने वाले संबंध को लेकर आपके मन में ढेर सारी चिंताएं और संदेह हैं। आज सारे संदेह मिट जाएंगे और आप अपने संबंध और अपने पार्टनर के बारे में स्पष्ट होकर सोच पाएंगे। आप अपनी लव लाइफ के बारे में अच्छा और स्पष्ट निर्णय भी ले पाएंगे। हालांकि आपको अपने कार्यस्थल पर हास्य और आनंद लेने की कला आती है, परंतु अब आप पूरी तरह से अपने काम पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। आप आज एक गैर जरूरी कार्य में भी गंभीर मुद्रा में रहेंगे। एक सहयोगी की सुस्ती और लापरवाही के कारण आप उसका काम अपने लिए कर सकते हैं, इसलिए आप पर कुछ अनुचित कार्य का दबाव आज बन सकता है। आज पैसे को संभल कर खर्च करें। सितारों के अनुसार आज आप बिना किसी बात के काफी खर्च कर सकते हैं। अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो काफी बड़ी रकम आज आपसे खर्च हो सकती है। आज विवादों और टकराव से बचना ही बेहतर होगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी नहीं होगी और आप बाहर घूमने का आनंद ले सकते हैं। आज आपकी सेहत बेहतरीन अवस्था में रहेगी। कोई वेलनेस संगीत सुने या अच्छी सेहत की इस फीलिंग को बनाए रखने के लिए घर पर ही अरोमा थेरेपी की योजना बनाएं।
घर का कोई सदस्य छोटी मोटी बीमारी से पीड़ित हो सकता है और आपको उसकी देखभाल करनी होगी। आज आपका मानसिक तनाव भी कम रहेगा। आज नए संबंध बनाने का दिन है, आपको इसके लिए कोशिश करनी चाहिए। आज नए संबंध, नई दोस्ती या नई पार्टनरशिप की शुरुआत हो सकती है। आज आप बहुत सारे सामाजिक कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे, जहां आपको अपने संभावित दोस्त या पार्टनर मिल सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि नए दोस्त बनाने के बाद अपने पुराने करीबी दोस्तों की उपेक्षा न करें। कुछ भ्रम की स्थिति आज आपके कार्य क्षेत्र में आने की संभावना है। आप अपने कार्य क्षेत्र में काफी अच्छे तरीके से कार्य कर रहे हैं। साथ ही साथ आपको एक व्यापार में शामिल होने के लिए एक प्रस्ताव मिल सकता है जो काफी भरोसेमंद है और पुरस्कार से भरपूर भी। परंतु इस तरह का प्रस्ताव आपने पहले न देखा न सुना, इसलिए आप अनिर्णय की स्थिति में रहेंगे। लंबा और सावधानी पूर्वक विचार करने के बाद अपना निर्णय ले। अगर किसी के साथ इन दिनों आपके संबंध सही नहीं हैं तो आज उनसे इस बारे में बात कर सकते हैं। उनकी भी बात ध्यानपूर्वक सुने। सामने वाले को ना तो इतनी छूट दें कि आपको रोंद कर आगे बढ़ जाए, ना ही बहुत रूखा व्यवहार करना ठीक होगा। ऑफिस में आज किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से मुलाकात संभव है, सतर्क और सक्रिय रहें। जीवन के अन्य क्षेत्रों के अनसुलझे मुद्दों से आपकी सेहत भी प्रभावित होगी। आपने शायद इस पर ध्यान नहीं दिया है, लेकिन काम और रिश्तों के तनाव के कारण आपको सोने आराम करने में समस्या आ रही है। पेट की परेशानियां भी हैं। इसका समाधान यह है कि आप इसे शारीरिक समस्या ना मानकर अपने मानसिक तनाव से राहत पाने की कोशिश करें। निजी जीवन में पार्टनरशिप में काम करने की योग्यता आपको अपने प्रोफेशनल जीवन में भी बहुत काम आने वाली है। आप और आपके पार्टनर मिलजुल कर जो भी काम करेंगे, चाहे वह प्यार हो या बिजनेस, आपको खूब सफलता मिलेगी। आप दोनों को एक दूसरे की खूबियों और कमियों की बहुत अच्छी समझ है और आपकी आपस में खूब बनती है। हमेशा ऐसे ही बने रहें। आप एक लंबे समय से सीधे और संकीर्ण रास्ते में कठिन काम कर रहे हैं, लेकिन आज आप अपने कार्य को पूरा करने के लिए प्रवंचना या चतुराई का सहारा ले सकते हैं। हालांकि ये एक अनावश्यक जोखिम है। लोग आसानी से आपके तंत्र को पहचान लेंगे और इसे अपराध के रूप में लेंगे और आपने सालों से जो प्रतिष्ठा कमाई है वो आप गंवा सकते हैं। आज का दिन समृद्धि के एक नए कार्यक्रम को शुरू करने के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप किसी नई परियोजना के बारे में काफी सोचकर भी किसी नतीजे तक नहीं पहुंच पाए हैं तो आज शुरू कर लें। आज आप जो भी करना शुरू करेंगे सफलता जरूर मिलेगी।
आज होने वाली घटनाओं से आपके वित्त संबंधी नजरिए में भी बदलाव आएगा और नकारात्मकता कम होगी। अपने स्वास्थ्य की अतिरिक्त देखभाल करने का समय है। आपके अपनी समस्याओं के प्रति लापरवाह रहने से वे गायब नहीं हो जाएंगी, बल्कि समय के साथ साथ और गंभीर रूप धारण करती जाएंगी। हालांकि समय पर उनसे बचने के उपाय करके आप काफी हद तक सचमुच उनसे बच सकते हैं। आपको अपने करीबियों के सामान्य स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए। आपको किसी करीबी से संक्रमण की भी आशंका है। आज आपकी एक ऐसी स्थिति का सामना करने की संभावना है जिससे आपकी प्यार और प्रतिबद्धता की शक्ति का परीक्षण होगा। आपको अपने मस्तिष्क में यह ध्यान रखना होगा कि आपके साथी का आप पर पूर्ण विश्वास है और आपको इस प्रेम की परीक्षा में पास होना है, ताकि ये प्रेम संबंध हमेशा के लिए प्रगाढ़ बने रहे। अगर आप में दया और सहानुभूति रहेंगी तो आप किसी चीज का भी डटकर सामना कर सकते हो, चाहे आपका भाग्य कैसी भी पहेली आपके सामने लाए। कुछ बड़ी चीजें आपके कार्य क्षेत्र में आपका इंतजार कर रही है। आपको कुछ समय से अपने कार्य के प्रति प्रशंसा नहीं मिल रही थी, ये पूरी तरह से आज गायब हो जाएगा और आपको उच्च वेतन और अधिक भत्तों के साथ एक दूसरी जगह नौकरी मिल सकती है जो आपकी सोच से परे थी। हालांकि इस नौकरी के लिए आपका स्थानांतरण हो सकता है, इसलिए इस निर्णय पर विवेकतापूर्ण विचार करें और परिवार के अन्य सदस्यों की राय को भी इसमें शामिल करें। आपको अपना अधूरा काम समय पर पूरा करने के बहुत से मौके मिलेंगे। आपकी दूसरी परेशानियां भी तुरंत दूर हो जाएंगी, उनके बारे में चिंता ना करें। आज अधिक से अधिक काम करने की कोशिश करें, क्योंकि आपको आज के अपने सब कामों में सफलता मिलेगी। आप अपने किसी करीबी से सलाह ले सकते हैं। आज चोट लगने की संभावना बनी हुई है। आपको गिरने और दुर्घटना से बचने के लिए अतिरिक्त सावधान रहना होगा। डॉक्टर के पास जाना होगा। स्वास्थ्य की उपेक्षा न करें, नहीं तो आपको गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। आपको अपने करीबियों में से भी किसी की सेहत का ध्यान रखने की आवश्यकता है। चिंता न करें, यह अस्थायी चरण है और समय पर सही कदम उठा लेने से आप आसानी से अपनी समस्याएं सुलझा लेंगे। आज का दिन आपका लिए बहुत खास रहेगा, क्योंकि आप जिंदगी में पहली बार प्यार को आध्यात्मिकता के साथ जोड़ कर देख पाएंगे। जो आपस में बहुत प्यार करते हैं, वे अपने संबंध को किसी परंपरागत तरीके से कोई समारोह करके अगले स्तर पर ले जाना चाहेंगे। लेकिन अगर आपके परिवार को इससे कोई परेशानी है तो आप सही समय का इंतजार कर सकते हैं।
आज आपको अपनी आय और व्यय का संतुलन करना मुश्किल होगा। आज अपनी आय की वृद्धि के लिए एक दूसरी नौकरी की तलाश शुरू करने के लिए भी यह सबसे अच्छा दिन है। आपको अपनी पसंद के हिसाब से कुछ कार्य मिल सकता है और यह अगले कुछ वर्षों में आपके प्राथमिक कार्य बनने की क्षमता रखता है। इस बीच आपको अपनी जीवन शैली को बनाए रखने के क्रम में कुछ खर्चों के साथ संतुलित रहना होगा। यह सही समय है जबकि आपको अपनी व्यस्त दिनचर्या से समय निकलकर अपने आसपास की स्थितियों और अपनी स्थिति को ध्यान से समझना है। आप अपने विभिन्न कर्तव्यों को पूरा करने के लिए बहुत भाग दौड़ डीएच करते रहे हैं। अब आप अपनी क्षमता भर इन्हें पूरा कर चुके हैं। अब आराम से बैठकर अपने प्रयासों और मेहनत का आनंद उठाने का समय है। आपकी सेहत कुल मिलकर अच्छी ही है, लेकिन जैसे जैसे काम के मामले में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ती जाएंगी, आपको अपने स्वास्थ्य और खाने का और अधिक ख्याल रखना होगा। अपने खाने में सब तरह के विटामिन, खासकर ए, ई और सी शामिल करें। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी। कई गिलास पानी भी पिएं, इससे आप पानी की कमी से बचेंगे और सक्रिय रह पाएंगे। आपको अपने रिश्ते में ऐसा आभास हो रहा है कि सब कुछ सही है और ये रिश्ता काफी मजबूत रहेगा और आगे तक जाएगा। ये रिश्ता शादी में भी बदल सकता है, लेकिन क्रियान्वयन से पहले थोड़ा शांत दिमाग से सोचे और तब आगे बढ़े। जो आप सोच रहे हैं वो सही होगा या आपको कुछ ऐसा मिलेगा जिसकी आप अभी तक अनदेखी कर रहे थे। आपकी लंबित कई प्रतिबद्धताएं हैं जिन्हें आपको आज आसानी से पूरा करने के लिए समय मिलेगा। हालांकि आप अपने आप को बेचैन, असावधान और सुस्त महसूस करेंगे। परिणाम के रूप में आपका कार्य लंबित होता जाएगा क्योंकि आपका ध्यान केंद्रित नहीं है। इसलिए एक दिन की छुट्टी ले और आराम करें। यह काफी हद तक आपके तनाव को दूर करने में मदद करेगा। आज आपसे अत्यधिक काम की अपेक्षा की जाएगी। आप कुछ भी किस्मत के भरोसे या कोई छोटा सा भी काम किसी और के भरोसे नहीं छोड़ सकते। हालांकि दिन के अंत में कोई बहुत अच्छी खबर मिलेगी जो आपके प्रयासों की सफलता से संबंधित होगी। थोड़ी से मेहनत और धीरज के साथ आपका दिन आज बहुत सफल सिद्ध हो सकता है, लेकिन सबसे बड़ी चुनौती धीरज बनाए रखन ही है। आपको समय बहुत ही धीमी गति से सरकता हुआ महसूस होगा और आपको लगेगा कि जिस गति से आप चाहते हैं उस गति से अब कुछ भी नहीं हो रहा। लेकिन अगर आप जल्दी करने की कोशिश करेंगे तो सारा एजेंडा ही उल्टा पुल्टा हो जाएगा। अपनी ऊर्जा को नियंत्रण में रखने के लिए दिन की शुरुआत किसी राहत देने वाली एक्सरसाइज से करें।
यह समय हल्के फुल्के मनोरंजन के लिए है। आज का दिन प्रेम और अपने साथी के साथ मजा करने के लिए अति उत्तम है। हालांकि आपकी चिंताओं का अंत नहीं होगा, परंतु ये खुशनुमा पल आपको थोड़ी देर के लिए आपको परेशानियों से दूर ले जाएंगे, क्योंकि आप इस समय को खुशी से बिताएंगे। जो लोग अकेले हैं उन्हें सामाजिक समारोह में संभावित दीर्घकालिक भागीदार की प्राप्ति हो सकती है। आप स्वभाव से गंभीर हैं और अपने कार्य करने के लिए प्रतिबद्धता का फल अब मिलने का समय है। दिन के अंत में प्रमुख वित्तीय लाभ की भी संभावना है, जो आपने ईमानदारी और कड़ी मेहनत से अर्जित की है। लेकिन आपको केवल जिम्मेदारी और कर्तव्य की भावना से कार्य नहीं करना चाहिए, बल्कि कार्यों को करने में हास्य की भावना विकसित करें ताकि आपको कार्य करते हुए आनंद की प्राप्ति हो। आज आप थोड़े से अभिमान में रहेंगे और उसी के प्रभाव में रहकर सोचेंगे और काम करेंगे। इसी के कारण आप किसी बड़े अधिकारी से बात करते हुए आंखें नहीं मिला पाएंगे। यह अच्छा होगा या बुरा, यह आज आपको सोचना है। हमारी सलाह यह है कि आज अपने दिमाग की सुने, व्यवहार कुशलता का परिचय दें। खुश रहना अच्छे स्वास्थ्य का राज है और इसका उल्टा भी इतना ही सच है। आई आपके लिए यह जरूरी है कि आप खुश रहने और स्वास्थ्य के बीच के इस संबंध को समझें। अगर आप ऐसा नहीं करते तो मन से खुश न होने की स्थिति में जितनी ऊर्जा आप स्वस्थ रहने में लगाते हैं वह सब बेकार हो जाएगी। अगर आप अच्छा स्वास्थ्य पाना चाहते हैं तो आपको ठंडे दिमाग से सोचकर अपनी नाराजगी का कारण पता लगाना और उसे दूर करना होगा। आज से आप और आपके पार्टनर के बीच समझ और एडजस्टमेंट का एक नया दौर शुरू होने वाला है। आपके संबंध के सब जाले साफ हो चुके हैं और आप दोनों एक दूसरे को अब बहुत अच्छी तरह से समझने लगे हो। इससे आपका संबंध और मजबूत ही होगा। दिन आपके लिए काफी आशाएं लेकर आएगा। आप कुछ कठिन कार्य के लिए प्रयासरत है जिसमें आपके जूनियर या आपसे निचले क्रम के सहकर्मी आपका समर्थन करेंगे और आपके सच्चे समर्थक होंगे, इसलिए उन्हें खुश रखें। जो लोग अपने कार्यालय में अग्रणी स्थिति या उच्च पद पर हैं, उन लोगों के लिए बेहतर करियर के अवसर आज आ सकते हैं। यह आपके लिए बेहतर भविष्य की संभावनाएं लेकर आएंगे, जो कि आपके लिए लाभप्रद होगा। आज का दिन घटनाओं से भरा रहेगा और आपको किसी अप्रत्याशित घटना के लिए तैयार रहना है। आपको कई दिशाओं में सक्रिय रहना पड़ेगा, लेकिन सकारात्मक बने रहेंगे।
आप नई ऊर्जा एवं वास्तविकता से परिपूर्ण सार्थक योजनाएं पेश करेंगे। अपनों को भी इनमें शामिल करें। आज किसी खास व्यक्ति से मुलाकात होगी। आप अपने स्वास्थ्य को लेकर अधिकतर लापरवाह ही रहते हैं, लेकिन आज आप असामान्य रूप से अपने स्वास्थ्य और फिटनेस कार्यक्रम में रुचि लेंगे। आप कोई शारीरिक गतिविधि वाली क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आप अपने खाने में भी बदलाव लाएंगे। आप अधिक स्वास्थ्यकर विकल्प चुनेंगे। अब से आप काम या पार्टी जो भी करें, आप अपनी सेहत का पूरा ख्याल रखने के मूड में हैं। दिन की शुरुआत अच्छी होगी। आपके निजी संबंध में आपके पार्टनर की खाहुशी और हंसी की रौनक बिखरी रहेगी। आपने अपनी निजी जिंदगी में मुश्किल दौर देखा है, इसीलिए अब आपको अपने पार्टनर के साथ घूमना फिरना और उनके साथ होने का आनंद लेना चाहिए। एक कपल के रूप में खुद पर एक साथ हंसने से आपकी सारी चिंताएं एक साथ गायब हो जाएंगी। जब आप एक नई परियोजना में तल्लीन हो जाओगे तो शायद ही अन्य बातों के लिए आपको समय मिलेगा। आपको सावधान रहने की जरूरत है कि रास्ते में आ रही किसी भी महत्वपूर्ण जानकारी आपसे छूट न जाए। यह एक उच्च स्थान प्राप्त करने में सहायता करने के लिए महत्वपूर्ण संदेश भी हो सकता है। वित्तीय स्थिति स्थिर रहेगी, जिसके लिए आप लंबे समय से प्रयासरत थे। आज आप जिद्दीपन के प्रति अपना स्वाभाविक झुकाव महसूस करेंगे, लेकिन जब आपको यह अनुभव होगा कि ऐसा करना आपके हित में नहीं है तो आप पछतावा भी महसूस करेंगे। अच्छे से स्थिति समझें, आकस्मिक भावनाओं के बहाव में बहने के स्थान पर स्पष्ट सोच से काम लें। अगर आप थोड़ी सी समझदारी से काम लेंगे तो समाधान जल्दी निकलेगा और आपको जल्दी खुशी मिलेगी। आज आपको आराम करने की जरूरत है, लेकिन इसका यह मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप पूरा दिन सोफे पर लेटे हुए जंक फूड खाते रहें। आपको आराम के लिए कुछ रिलैक्स करने वाली तकनीकों का अभ्यास करना चाहिए या किसी प्रोफेशनल से मसाज करवानी चाहिए। अपने खाने का ध्यान रखें। आपको जंक फूड पसंद तो बहुत है, लेकिन वे आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं। आपको अपने स्वास्थ्य का और बारीकी से ध्यान रखना होगा। आप इस समय कुछ निराश अनुभव कर रहे हैं। आप विपरीत लिंग के कई सारे बंदों के साथ डेट कर चुके हैं, फिर भी आपको अभी तक कोई अपनी पसंद का नहीं मिला है। परिवार से भी आप पर विवाह कर लेने का दबाव है।
देखिए दोस्तों, आपकी किस्मत के सितारे कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए सफलता दिलाने वाला रहेगा। आपके प्रभाव और प्रताप में वृद्धि होगी और कारोबार में आपको अच्छी सफलता मिलने की संभावना बनती दिख रही है। बस आप मेहनत से कम करें, इस समय बड़ा लाभ होने का योग बन रहा है। नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे लोगों को कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। आपको अपनी ऊर्जा को अच्छे कामों में लगाना होगा। आप शीघ्रता और भावुकता में आप कोई निर्णय लेने से बचें, नहीं तो समस्या हो सकती है।
और एक बात हमेशा याद रखिएगा, जल्दबाजी और भावुकता में लिया गया फैसला हमेशा गलत ही होता है, इसलिए कोई भी फैसला सोच समझ कर ले तो ये आपके लिए बेहतर होंगे। आपको किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा। साझेदारी में यदि आपने किसी काम को किया था तो उससे आपका कोई नुकसान होने की संभावना बनती दिख रही है। आज का दिन आपके लिए सावधानी और सतर्कता बरतने के लिए रहेगा। सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के मान सम्मान में वृद्धि होगी, जिससे उनकी पद प्रतिष्ठा भी बढ़ती दिख रही है। प्रेम जीवन जी रहे लोग उत्साहित रहेंगे और वह साथी को कहीं लॉन्ग ड्राइव पर लेकर जाने की योजना बना सकते हैं, जिससे आप दोनों का मन काफी प्रफुल्लित रहेगा। परिवार में यदि कोई कलह लंबे समय से पैर सारे हुए थे तो वह दूर होती दिख रही है। विद्यार्थियों को पढ़ाई के साथ साथ किसी अन्य काम के प्रति भी रुचि जागृत हो सकती है, जिसमें उन्हें परिवार के सदस्यों का पूरा साथ मिलेगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आप बहुत ही तोलमोल कर बोले, नहीं तो आपकी बात किसी को बुरी लग सकती है। आज का दिन आपके लिए तनावग्रस्त रहने वाला है। आपको अपनी सेहत में चल रही समस्याओं को नजरअंदाज नहीं करना है, नहीं तो बाद में वह कोई बड़ी बीमारी बन सकती है। आप अपने जरूरी मामलों में लापरवाही करने से बचें। कारोबार में आपको धन की कमी का सामना करना पड़ सकता है, जिसके कारण आपके काफी काम रुक सकते हैं। आपके परिवार में किसी सदस्य की कोई बात बुरी लग सकती है, लेकिन फिर भी आप उनसे कुछ नहीं कह पाएंगे। किसी नए घर को खरीदने का आपका सपना पूरा होगा। खासकर गाड़ी वहां या किसी मशीनरी चीज खरीदने की इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। गृहस्थ जीवन में चल रही समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा।